कि नमस्कार फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारी लाइव योगा शेशन में चलिए दुनों हाथों को ऐसे अंजली मुद्रा में रखके नमस्कार मुद्रा दुनों आखे बंद एक गहरी लंबी सांस और प्रभू प्राथना पूरी की पूरी सांस दीरे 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 पहार निकालिए फिर से एक बार सांस लेते हुए अपने परमेश्वर को याद करते हुए और एक तीरे से सांस बार कर लिए फिर से एक बार टेक डीप ब्रेथ आज का हम शेशन स्टार्ट करते है एक स्टेंडिंग पोस से अपने दोनों पेरों के बल खड़े हो चाहिए अब क्या करना है एक थोड़ा हल्का फुल्का सा एक्सेसाइज है दोनों इसे स्क्लाइड जंपिंग करना है चलिए स्टार्ट सिथ पहर की उंगलियों पे ही हमें हल्का सा जंप लेना है दोनों हाथ एक डम ऐसे रिक्स अब थोड़ा जोगिंग की ऐसे गुटने नीज थोड़े अप ले लीजिए और केवल पेर के पंजे पर ही अब दोनों पेर को ऐसे एक से टाइफ फूट जितना अंतर रखें दोनों हैंड्स को ऐसे वाइड रखें और यह वाली एक्सिसाइज करनी है आगे जुकना है और राइट हैंड से लेफ्ट हैंड को लेफ्ट लेक के टो को टच करना है और दूसरा जो हाथ है एक दम पीछे और जब ऐसे करें तब हमारी दरश्टी यह जो हाथ उपर है वहां पे रहनी चाहिए वैसे ही तुसरे प 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12 रिलेक्स अब हम आसन करने जा रहे है वो है गरुडासन यह गरुडासन खास करके अस्थमा के लिए बहुत ही फाइदे मंद है और साथो साथ जिसको भी यह शोल्डर्स की तकलिफों कौनियों की तकलिफों और अर्थराइटीज हो कमेंट्स में किसी ने बताया था कि अर्थराइटीज खुजराती में उसको संधिवा बोलते है उसके लिए आसन तो यह आसन बहुत ही उप्योगी है उसके लिए देख लेजिए गरुडासन कैसे करना है पहले यह राइट लिक को लेके बैलेंस करकना है और ऐसे थोड़ा म और नमस्कार नुद्रा और अब क्या करना है हाथ को थोड़ा उपर खिंचना है यह हुआ हमारा गरुडासन खास करके अर्थराइटीज के लिए बहुत ही उप्योगी है एक और बार चलिए साथ में करते हैं पहले लेफ्ट लेक का बैलेंस करके राइट लेक को लेके ऐसे मोडना है और यह जो आप देख रहे हो यहां से मेरा पैर बाहर आ गया इसे बाहर लाना है और वैसे ही बैलेंस रख के अगर कोई बैलेंस नहीं रख पा रहा है तो वो वाल का भी सपोर्ट ले सकते हैं वाल का सपोर्ट लेते हुए यह आसन भी कर सकते हैं और दोनों हाथ क एसे रख करना है राइट हैं को लेकि ट्विस्ट करना है और नमस्कार मुद्रा और अब यह दोनों हाथ को उपर की और खींचे रिलेक्स और पैर भी अब यह से महासन हम दूसरे पैर से भी करेगे राइट लेक से बैलेंस बनाए रखे और दूसरे लेक को ऐसे मोड़े अब हाथ को भी उल्टाना है ऐसे कर दिया लेफ्ट हैंड को निचे से लाना है और उपर की और खींचे अर्थराइटिस के लिए अस्थमा के लिए यह आसन बहुत ही उप्योगी रिलेक्स बैठ जाते हैं अब हम करेगे पवन मुक्तासन यह आसन खास करके जिसको भी वायो विकार रहता है पेट में गैस बहुत उत्पन होती है या फिर गैस के कारण मस्तिस्क पेइन यानि हेडेक होने लगता है शरिट के कहीं कहीं हिस्सों पे दर्द होने लगता है गैस के कारण उसके लिए यह आसन बहुत ही उप्योगी है सातो साथ जिसको गठिया का प्रॉब्लम है उसके लिए भी यह आसन बहुत ही फाइदेमन्द है और साइटिका के लिए एवं हाट डिसिस के लिए यह आसन बहुत ही उप्योगी है सातो साथ जिसको डैसेसू सिस्टम इंप्रॉब करनी हो अच्छी करनी हो उसके लिए भी ये जो पवन मुक्तासन हम करने जा रहे है वो बहुत ही उप्योगी ये आसन का जैसा नाम है वैसा ही काम है पहले पीठ के बल पर ऐसे लेट चाहिए दोनों हद को ऐसे सवासन की मुद्रा में एक गहरी लंबी सास पहले हम अर्धपवन मुक्तासन करेगे और बाद में पवन मुक्तासन तो ये आसन की दो पोजिशन हुई देख लीजिए पहले कैसे करना है राइट लेक को ऐसे उठाना है और गुटनों से मोडना है मोड के उसको एकजेट छाती के पांस लाना है और यहां से दोनों हाथ से ये घुटने को ऐसे पकड़ लेना है और थोड़ा सा इसे उपर होके घुटने को नाक से टच करवाना है ये जब हम ऐसे उपर आते हैं हमारी मुंडी जब ऐसे उपर आती है तब कमेंट्स में ये भी आया था कि फेशियल जो चर्बी है उसे कैसे कम करे तो कोई भी आसन में जब हमारा ऐसे मुंग उपर होता है तो इसे फेशियल चर्बी भी कम होती है ऐसे सास को बाहर निकाल के करना है और फिर रिलेक्स ऐसे ही दूसरे पेर से हम करेगे और बाद में दोनों पेर एक साथ में लेके भी करेगे चलिए स्टार्टिंग करते हैं राइट लेक्से दोनों हाथ को नीचे एक गहरी लंबी सास लेते हुए पेर को उच्चा करें गुटनों में से मोडे और सांस बहार निकलते हुए छांती से नजदीक लाईए और अब मस्तिस्क को उठा के नाक को गुटनों के साथ सपर्श करवाईए ऐसे सांस पूरी की पूरी बहार रिलेक्स तीरे से मस्तक नीचे और पैर सिधा ये पवन मुक्तासन खास करके हमारी डैसेसु सिस्टम को इंप्रूव करने के लिए साइटिका के लिए हार्टिसिस के लिए बहुत ही फायदेमंद है दुसरे पैर से करते हैं सांस लेते हुए लेफ लेक्ट को उचा करें सांस छोटते हुए गुटनों में से मुड़ते हुए छाती के पास लेके आईए और मस्तिस्त को उपर उठाईए नाग से कुटने का शपर्ष करने की कोशिश करें पूरी की पूरी सांस बहार और सांस लेते हुए सिधा कुटने को सिधा कर दीजिए दोनों पे एक सांस लंबे जिसको भी कब्स की तकलिफ हो कंस्टिपेशन की तकलिफ हो उसके लिए उत्तानपादासन और ये पवन्मुक्तासन और तिसरा शलबासन ये तीन आसन उत्तानपादासन पवन्मुक्तासन और शलबासन ये तीन आसन कब्स की तकलिफ के लिए साथो साथ मोटापा दूर करने के लिए ये तीनों आसन बहुती फाइदेमंद और बैस्ट आसन है ये कब्श और मोटापा दूर करने के लिए चलिए अब दोनों पेर से एक साथ ये आसन करते है गहरी लंबी सास लेती हुए दोनों पेर को उत्तान पदासान की तरह उपर उठाईए और सास छोड़ती हुए दोनों पेरों को घुटनों से मोड़े दोनों हाथों से पकड़के छाती के पांस लेके आईए और धीरे से मस्तिस्क को उठा के दोनों खुटनों के साथ स्पर्श करवाईए सास पूरी की पूरी बहार और रिलाक्स धीरे से मस्तिस्क को निचे रख दीजिए और दोनों पे को सीथा रखे गहरी लंबी सास लेते चाहिए चेहरे पे थोड़ी मुस्कान रखिए फिर से एक बार दोनों पेर से एक साथ करेगे गहरी लंबी सास लेते हुए दोनों पेर को उत्तान पदासन की तरह उपर उठाईए और सास छोड़ते हुए कुटनों से मोडे और चाती की नजदीक लेके आए दोनों हाथों से दोनों कुटने को कसके पकड़ लीजिए और तीरे से मस्तिस को उच्छा करके कुटनों के साथ सपर्श करवाईए सास पूरी की पूरी बाहर रिलेक्स तीरे से निचे और दोनों पेर को सिधा कर लीजिए गहरी लंबी सास ओ, स्वामी नालायनायन नामाः ओ, स्वामी नालायन आयन नामाः अब हम जो करने चाहरे है चकरासन चकरासन थास करके जिसको भी पीठ दर्द कमर दर्द हो उसके लिए यह चकरासन बहुत ही फाइदेमंद है पहले हम देख लेगे कैसे करना है चकरासन यह आसन करने में थोड़ा हार्ड है मुश्किल है लेकिन जब हमारा यह आसन का रोजाना का अप्यास होगा तो यह आसन आसानी से होने लगेगा पहले दिन पहले दो दिन दिन दो तिन दिन आपको यह आसन करने में थोड़ी दिक्कत होगी देखते हैं कैसे करना है आसन बाइद में हम सब साथ में मिलके यह आसन करें के ठीक है पहले दोनों पैर को ऐसे गुटनों से मोड लेना है और एकदम जितने हो सके उतना नस्दीक लाना है ऐसे और दोनों हाथ को ऐसे उल्टा रखना है और दोनों कान के पास ऐसे रख दिया पेले देख लो केसे करना है बात में हम साथ में मिलके करेगे और गहरी लंबी सास लेते हुए सास को पेट के अंदर रोक के रखना है और कमर को उपर उठाना है ऐसे सास को रोक के ठीके और जब ऐसा लगे कि बस मेडिक शंपा खतम होगी है जब रिलेक्स और दोनों पेर और हाथ को सिधा कर लेना है चलिए फिर से हम एक साथ करते हैं चक्रासन्द दोनों पेर को ऐसे खुपनों से मोड़े वो जितना हो सके उसने मस्धिक लेके आई है यह जो एंगल है वो जितनी हो सके उतनी कम रखे और दोनों पेर को एकड़म कूले के पास रखे और दोनों हाथ को ऐसे शोल्डर के पास उंगलिया जो है वो शोल्डर के सामने रहनी चाहिए और दोनों जो अंगुठ है वो काल के एकड़म निजदी चलिए गहरी लंबी सांस लेते हुए कमर को उपर की और उठाइए सांस को रोपते हुए वन टू थ्री फोर एंड फाइड रिलाक्स ती हीरे से निचे रखो जिसको भी शोल्डर की तकलिफ हो कमर की तकलिफ हो और थाइड और घुड़नों की तकलिफ हो ये पाच ओ पाँच ओ और और गेंज के लिए ये आसन बहुत ही उप्योगी है सासो साथ इसकी कमर की चल भी ज्यादा हो गई हो उसके लिए भी ये आसन इप समगन वांट्स तो लूप ब्यूटिफुल और अहेंस हैं पुरे शरीर को एकदम सुदोल बनाती है ये चलिए वापिस करते है ये आसन दोनों पैर को एकदम नस्दीक लेके आईए पुर्धे के नस्दीक दोनों हाज को हथेलियों को कांग के बाजु में रखिए उंगलिया शोल्डर के सामने एक गहरी लंबी सास लेते हुए सास को रोकते हुए कमर को उपर के और इठाईए ये ये वान टू फ्री फोर एंड पार इसे दम जिलिए से पूरा शिरेख होचे और देने पेर को अजिती और पिधा करें थोड़ा रिलेक्स मोड जहरी सास को की प्त्रिया स्वामि नाराया नाया नमाः कि अधिये फिटीं फोजिशन में आते हैं और प्रनायाम का सेशन स्टाट करते हैं पदमासंग या अर्थपदमासंग ऐसे या फिर स्वास्तिक आसंग में भी बैठ सकते हो पहले दो दिन जो हमने प्रनायाम किये थे बैली ब्रिथिंग और चैस्ट ब्रिथिंग ये दोनों प्रनायाम आज हम करेगे दोनों ही हाथों को ऐसे रख दो और पेट के उपर जब हम सांस लेते हैं तब पेट फुलना चाहिए और सांस छोड़ते है तो पेट अंदर चलिए साथ में करते हैं, start 1 और सांस बहार निकालिए 2 वापिस सांस लीजिए, पेट को फुलाईए और सांस बहार निकालिए 3 अब आपिस पेट को फुलाए ए और अंदर सांस बाहर ने काले 4 टेक डिप ब्रेथ इन एक्सपांड यो स्टमाख और अगें बाइब ब्रेथिं आउट टेक यो स्टमाख इन फिर से सांस लीजिये पेट को बाहर लाए और सांस छोड़ते हुए अंदर once again शरूर रख्ये ये प्राणाया स्वामिना लायनायन नमाख रिलेक्स दूनों हातों को दूनों कुपनों के उपर रखें गहरी लंबी सांस दूसरे प्राणायाम चैस्ट प्रिथिंग दोनों हातों को वापिस ऐसे रखके अपनी छाती के उपर रखें और सांस लेते हुए जाती को एक्सपांड कीजिए और सांस छोड़ते हुए कॉंडराट फिर से सांस लेते हुए जाती कुलाईए और सांस छोड़ते हुए जाती नीचे continue this breathing up to one minute take a deep breath in and breathe out expand your chest and bring it back to the lower normal position OM स्वामि नालायनायनमा स्वामि नालायनायनमा relax दोनों हाथ को दोनों कुटनों के उपर गहरी लंबी सांस और पूरी सांस बाहर निकालिये फिर से एक बार सांस लेते हुए और सांस बाहर निकालिये दोनों हाथों को अंचली मुद्रा थोड़ा के सिये दोनों हाथों को और अथेलिया को दोनों आखों के उपर रखे अपने दोनों चहरे के उपर अपने दोनों हाथ चहरे को गर्दन के उपर रखे वापिस एक बार थोड़ी देल दोनों हाथों को कीसिये और पूरे शरीर के उपर दोनों आखे बंध ही रखे वापिस अंजली मुद्रा में आईए नमस्कार मुद्रा और एक साथ प्रपू से प्राट्षना करते है सर्वे भवंतु सुखिनहा सर्वे संतु निरामया सर्वे पद्रानी पश्यन तू माकस्ची दुख भापवे तीरे से दुनों आखे खोलिए कल शायद हम पार्टनर योगा करेगे तो फिर आप जो योगा करते हैं तो आपके साथ अपने भाई को अपने बहन को अपने पती को या अपनी पतनी को साथ में बिठा के योगा करना है नमस्कार कल वापिस मिलेगे